ग्यारह सौ अट्ठावन सहायक प्रोफेसर की भर्ती पर Punjab को राहत नहीं मिली, सुनवाई टली। राज्य सरकार ने चयनित उम्मीदवारों को सेशन अलॉट करने की कर रखी है मांग। ग्यारह सौ अट्ठावन सहायक प्रोफेसर लाइब्रेरियन की भर्ती के मामले में Punjab हरियाणा हाईकोर्ट ने Punjab सरकार को फिलहाल कोई राहत नहीं दी है। Punjab सरकार ने हाईकोर्ट में अर्जी दायर कर चुने गए चार सौ बहत्तर प्रोफेसरों को तुरंत स्टेशन अलॉट करने की मांग की, लेकिन हाईकोर्ट ने इसे मंजूर नहीं किया। कार्यवाहक चीफ जस्टिस रितु बहारी की खंडपीठ ने मामले में 15 जनवरी के लिए सुनवाई तय की है। Punjab सरकार की तरफ से अर्जी दायर कर कहा गया कि सरकारी कॉलेजों में लंबे समय से भर्ती नहीं हुई है। लंबे समय के बाद भर्ती प्रक्रिया आरंभ की गई थी। लिखित परीक्षा पास करने के बाद चुने गए 607 उम्मीदवारों की सूची भी जारी कर दी गई थी। इनमें से 135 उम्मीदवारों को स्टेशन भी अलॉट कर दिए गए थे और वह अब अपनी सेवाएं दे रहे हैं, जबकि चार सौ बहत्तर सहायक प्रोफेसरों को स्टेशन अलॉट करने की प्रक्रिया अभी पूरी नहीं हुई है। इसी दौरान कोर्ट की सिंगल बेंच ने भर्ती प्रक्रिया रद्द कर दी। सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ Punjab सरकार ने अपील दायर की है। सरकार की तरफ से अर्जी दायर कर कहा गया कि जब तक इस केस का फैसला नहीं हो जाता उस समय के लिए चुने गए उम्मीदवारों को नियुक्ति पत्र सौंपे गए थे, उनको स्टेशन अलॉट करने की अनुमति दी जाए। राज्य के सरकारी कॉलेजों में सहायक प्रोफेसर की कमी है। साथ ही कहा गया कि केस का शीघ्र निपटारा किया जाए। वहीं Punjab के एडिट संस्थानों में कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे 140 असिस्टेंट प्रोफेसरों को नियमित करने के संबंधी Punjab सरकार के उच्चतर शिक्षा विभाग के फैसले पर Punjab एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। हाईकोर्ट ने मामले पर Punjab सरकार से जवाब मांगा है।